चिकी यार्ट हिंदी हेलो दोस्तों, अरे ये क्या है? ओ, ये है एक बबल टी दोस्तों, हम एक पैंडा शेब लिट ड्रॉ करने वाले हैं ये रहे पैंडा के आईज, येर्स, नोस और एक क्यून सी स्माईल अब एक स्ट्रॉ ड्रॉ करो फिर ड्रॉ करो सिपर पारी है टी वेव्ज ड्रॉ करने की और आखिर में बबल्स, यानि टापियोका बॉल्स ये बबल टी का में इंग्रीडिन्ट है बहुत बढ़िया बॉर्डर्स को थोड़ा ठिक करो बिल्कुल ऐसे ही पर रंगों के बिना ये कितना अधूरा लग रहा है ना चलो इसे पूरा करते हैं सबसे पहले चमकीला रेड जो जाएगा हमारे स्ट्रॉपर ग्लिटरी पिंग पैंडा के येर्ज में फेस के लिए लेंगे सिल्वर पैंडा तो चमक रहा है और इसके प्यारे प्यारे आँखों पर स्पार्कलिंग ब्लैक कलर नोस पर थोड़ा सा रेड और पैंग चमकीला यलो जाएगा सिपर के लिड पर पहली लेयर में भरो आईसी आईसी ब्लू वुहू और दूसरी लेयर में बेरी पपल यमी यमी माचा ग्रीन थोड लेया के लिए इस रंग ने तो धूब बचा दी रंगों के इस खेल में आगे चलो अब अगले लेयर में भरो कलर यलो अरे वा क्या बात है आखिर में स्ट्रॉबेरी पिंक मज़ेदार लग रही है हमारी ये ड्रिंक बहुत बढ़िया बबल्स में भरो ब्राउन कलर टापियों का बॉल्स टी में मिक्स होते हैं लेकित आप इन कलर्स को मिक्स मत करना ये गुड जॉब टाडा ये बन गई हमारी बबल टी मैं तो इसे पीने जा रही हूँ आप देखते रहो चेकियाट हाई दोस्तो चलो इस प्यारे से घर को ड्रॉ करते हैं शुरू करेंगे एक बड़े ट्राइंगल से और फिर ट्राइंगल के थोड़ा अंदर हम एक रेक्टाइंगल ड्रॉ करेंगे एक दर्वाजा और कुछ स्क्वेर विंडोज घर के पास एक ट्री ड्रॉ करें अरे ये ट्री तो आइस कैंडी जैसा दिख रहा है बारी है to add some fun ड्रॉ करेंगे हम एक सन कितना असान था ये है ना बारी है पेंटिंग की बनेगी हमारी ड्रॉइंग रंगीन सबसे पहले लेंगे स्पार्कलिंग ग्रीन अरे वाह क्या बात है ट्री ट्रंग के लिए थोड़ा सा ब्राउन घर के छत यानी रूफ के लिए हम इस्तिमाल करेंगे शाइनी रेड कलर लाल से हमारा घर दिख रहा है बहुत ही कमाल और वाल के लिए लेंगे ग्लिटरी येलो शाइनी रेड रूफ हमारे येलो वाल के साथ क्या खूब दिख रहा है बहुत अच्छे दोस्तों आप चाहो तो वाल पर अपने मन पसंद पैटर्स भी ड्रॉ कर सकते हो बहुत बढ़िया अब लेंगे ग्लिटरी पिंक आल्टरेट विंडो फ्रेम्स के लिए और बाकी के फ्रेम्स पर करेंगे हमारा फेवरेट स्काई ब्लू हमारा दर्वाजा नहीं रहेगा सिंपल क्यूंकि हम यूज करेंगे चमकीला पपल बहुत अच्छे डोर नॉब के लिए ग्रीन अब क्या बाकी है जी हाँ हमारा सन सन्रेस के लिए यूज करो स्पार्कलिंग औरेंज कलर और बीच के सर्कल के लिए येलो अरे वाह क्या बात है ये है मेरा घर कितना सुन्दर इसमें मैंने भरे ठेर सारे रंग चलो बच्चो आ गई है हमारी ट्रॉक आज हम ड्रॉ करेंगे एक मिक्स ट्रॉक शुरू करेंगे गोल गोल पईयों के साथ ट्रॉक के पईये घुमे गोल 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 चलो अब ड्रॉ करें एक खिड़की यानी विंडो और स्टेरिंग वील और फिर बढ़ेंगे मुख्य भाग के ओर जो है मिक्सर थोड़ी लाइन्स और बनाओ यार वॉला हो गया हमारा ट्रक तयार अब हम शुरू करेंगे पेंटिंग स्टेरिंग वील के लिए स्पार्कलिंग ब्लाक कलर और खिड़की के लिए चम कीला स्काई ब्लू वुहू अब पारी है यलो कलर की जो हम पेंट करेंगे ट्रक के फ्रंट बॉडी पे कितना सुन्दर लग रहा है है ना ये जो चबकदार कलर हमें मिला है देखो ब्लाक और ब्लू के साथ क्या खुब खिला है पाईयों के उपरी हिसी के लिए पिंक कलर कैसा रहेगा बहुत अच्छा पाईयों के बीच में चम चमाता यलो कलर और पाईयों के लिए स्पार्कलिंग ब्लाक कलर दोस्तों समभाल कर ब्लाक कलर यलो में मिक्स ना हो जाए रंगीन हो गया है हमारी ट्रक का पैया चलो करे चैया चैया वाउ कितना प्यारा लग रहा है कलो इसको मत करना स्पिल क्योंकि इसमें ग्रीन और ओरेंज करेंगे फिल सुझास चिल मुख्य भाग के लिए रेड कलर का करेंगे इस्तिमाल अहाँ लाल होता है कमाल इससे हमारा ट्रक दिखेगा बेमिसाल अब है चमकदार चमकदार यलो कलर की बारी तो मिक्सर के बीच और भी चमक रहा है फिला रंग आगे बढ़ो और इसमें परपल कलर भरो वाह ये हुई ना बात बज़े हुए हिस्सों में यूज करेंगे चमकदार क्रीम कलर अहा ओए मैं निकली गटी लेके चलो चले कंस्ट्रक्शन साइट पे बाई हलो दोस्तों चलो ड्रॉ करें सांटा, रेंडियर और क्रिस्मस ट्री सबसे पहले सैंटा की बारी शुरू करेंगे आउटलाइन से बनाएंगे उसकी दाड़ी, कैप, आखे, नाक और मूँ अब बनाएंगे सैंटा की गोल मटोल बॉडी उसके बाद सैंटा के हाथ अरे देखो सैंटा हाइफाई कर रहा है अब बनाओ सैंटा के पैर बॉडर को थोड़ा मोटा बनाओ रंग भरने के लिए तयार हो जाओ सैंटा का कॉस्ट्यूम होता है रेड तो इसमें हम भरेंगे रेड कलर ये लाल दिख रहा है न बहुत कमाल रेड ड्रेस में सैंटा कितना क्यूट लग रहा है अब लेंगे चमकीला वाइट सैंटा की दाड़ी में भी भरेंगे सफेद कलर जिंगल बेल्स जिंगल बेल्स जिंगल सब गाए देखो देखो हमारे लिए सैंटा तो फेलाए सैंटा के फेस में भरेंगे पीच कलर हाथों के लिए इस्तमाल करो शाइनी ब्लैक कलर बेल्ट भी होगी सेम कलर की और जूते में भी ब्लैक कलर फिल करो अब क्या बच्चा है? हाँ, दूसरा हाथ और बकल में यलो हो हो हो, ये बन गया हमारा सैंटा क्लॉस अब जाएंगे सैंटा की सवारी की ओर और बनाएंगे रेंडियर शुरू करेंगे रेंडियर की टोपी से टोपी के बाहर निकलते हुए हम ड्रॉ करेंगे उसके होर्ण्स यानी सींग आगे बढ़ेंगे और बनाएंगे इसके कान और प्यारा सा फेस दो आखें एक नाग और एक क्यूट सा छोटा सा मूँ खन से बचने के लिए एक सकाफ बनाते हैं और फिर बनाएंगे रेंडियर की बाडी स्टार्ट करेंगे पैरो से इस बार एक, दो, तीन, चार ये क्या है, रेंडियर की पूच बॉर्डर को थोड़ा सा ठेक करो बहुत अच्छे ड्रॉइंग तो हो गई पूरी, लेकिन कलर्स भरना है जरूरी सींग पर करेंगे चमकीला डार्क ब्राउन कलर लाल भरेंगे रेंडियर की टोपी में है ना ये सांटा से मैचिंग स्काफ में भी रेड कलर फिर से ब्राउन कलर भरेंगे कान, नाक, मूँ और पैरू में फिर लाइटर ब्राउन भरेंगे बाकी के कान में, चहरे और बॉडी में क्योंकि रेंडियर ब्राउन कलर का होता है अब मूँ और पैट में भरेंगे चमकीला यलो कलर आखिर में पिंक, टिडिंग, ये बन गया हमारा रेंडियर लेकिन क्रिस्मस तो क्रिस्मस ट्री के बिना अधूरा होता है चलो बनाते हैं एक क्रिस्मस ट्री सबसे पहले एक सितारा और फिर हमारी क्रिस्मस ट्री जो होगी तीन लेयर की एक, दो, तीन और एक स्टेम उसको सजाएंगे बॉबल्स के साथ ये तो अभी से ही क्यूट लग रहा है अब बनाएंगे इसका बॉडर बहुत अच्छा कर रहे हो दोस्तो कलर टाइम स्टार के लिए यूज करेंगे स्पार्कलिंग येलो और स्पार्कलिंग ग्रीन क्रिस्मस ट्री के लिए क्रिस्मस ट्री, क्रिस्मस ट्री, तुम दिखती कितनी प्यारी हरे रंग में हो लिप्टी, खशियां लाई ठेर सारी वाव प्राउन कलर स्टेम के लिए और बॉबल्स को रंग बिरंगे कलर से भर दो वाव रेडी हो गया हमारा क्रिस्मस ट्री बहुत बड़िया मेरी क्रिस्मस दोस्तों फिर मिलेंगे बाबाई सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहे चिकियार्ट हेंदी